नमस्कार दोस्तों, स्वागत आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि शबनम ने जो दया याचिका डाली है राष्ट्रपति के पास, उसने बहुत कुछ लिखा है। शबनम ने शबनम ने सबसे एक सवाल पूछा था जिसका मैं इस वीडियो के माध्यम से सभी से पूछना चाहूँगा जो हमारे व्यूअर्स है, क्या आपका राय है, क्या सुझाव है, आप हमें कमेंट बॉक्स के जरिए कमेंट में ज़रूर बताना, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट बातें हैं। जब किसी व्यक्ति को या किसी महिला को जब फांसी की सज़ा सुना दी जाती है, उसके बाद से उसका जीवन उस समय तक के लिए रुक जाता है। उसके बाद मतलब वो सोच ही नहीं पाता उसके बाद क्या होगा उसका। मतलब एक डेट उसके जीवन पे एक लगा दिया जाता है कि अब तुम्हारी ज़िंदगी बस इतने दिनों के लिए ही है। तो इस बीच शबनम ने सवाल पूछा था, क्या उसको फांसी देने से क्या गुनाह कम हो जाएंगे? ये एक बहुत बड़ा सवाल है। मैं मानता हूँ शबनम ने गुनाह किया है, शबनम को सज़ा होनी चाहिए, फांसी होनी चाहिए, लेकिन हमें समाज से शबनम को नहीं, हमें समाज से उस गुनाह को हटाना है। वो जो कह सकते हैं कि जो जिस तरह के लोग गलत कर रहे हैं, जो, जो हमारे समाज में जो गलत हो रहा है, उस चीज़ को हटाना है, ना कि हमें उस व्यक्ति को हटाना है जिसके वजह से हो रहा है। व्यक्ति को हटाने से कभी गुनाह कम नहीं होगा, लेकिन हमें एक ऐसा कुछ करना होगा, हमें कुछ ऐसा न, मतलब कुछ नियम लाने होंगे या कानून लाना होगा जिससे गुनाह ना हो, जिससे व्यक्ति गुनाह कह-, करने से पहले दस बार सोचे। तो ऐसा करना होगा। फांसी जो अभी हम लोग कह सकते हैं कि लास्ट एक दो साल में फांसी बहुत ज़्यादा हुई, जबकि कंपेयरिंग टू, अ, कई साल भारत में देखा जाए तो फांसी की सज़ा भारत में बिल्कुल भी ना के बराबर होती है, लेकिन इस दो तीन साल में काफ़ी ज़्यादा फांसी की सज़ाएँ हुई। तो मैं यही कहना चाहूँगा, लेकिन फिर भी गुनाह कम नहीं हो रहा है, कई सारे मामले ऐसे आते हैं, आते रहते हैं, तो ये देखना काफ़ी ज़्यादा अहम हो जाता है। तो फ़िलहाल मैं इस वीडियो के माध्यम से बस यही कहना चाह रहा था आपको कि शबनम को फांसी देने से क्या गुनाह कम होंगे, या फिर हमें कुछ ऐसे नियम कानून लाने पड़ेंगे जिससे कि गुनाह ना करना पड़े किसी को, किसी को भी गुनाह करने से पहले दस बार सोचना पड़े। तो इसके बारे में आप क्या सोचते हो, आपका क्या राय है, क्या विचार है, आप हमें कमेंट बॉक्स के जरिए कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि आपके राय, आपके सुझाव, आपके विचार से ही लोग आगे बढ़ते हैं, लोग को समझ में आता है कि आपकी क्या राय है, मेरी क्या राय है। मैं, मेरी जो भी राय होती है मैं वीडियो के माध्यम से आप लोगों के पास बता देता हूँ, लेकिन आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट बॉक्स के जरिए कमेंट जरूर करना। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।